नमस्कार दोस्तों मैं हूं राज और स्वागत है आप सभी का हमारी यूटीब चैनल इस्टड़ेविट पंडेजी में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको मैच से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट को सॉल्व कराएंगे और बताएं कि कोई भी कोश्चिन जो किस खु súper और आएंप याल की अइंप जूर्टियो में पूछे जाएंगे देखें दोस्तों आज कि यहां पर एक सिर्किल दिया हुआ हुआ है कि 115 डिग्री है तो सेश कितना हो जाएगा सेस हमारा 180 में से घटा यहां पर मिल गया तो यहांपर 65 डिग्री के कूण का फॉर्मेशन होता है तो यह 90 degree हो गया, यह 65 degree हो गया और यह पता नहीं है हमको और यह मिल करके एक त्रिभुज का निर्मान करते हैं तो हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों भुजाओं तो योग जो है कितना होता एक 180 degree होता है तो x is equal to कितना हो जाएगा, 180 में से हम घटाएंगी कितना 65 प्लस 90 को इतने को घटा देंगे तो हमको आजाएगा value और y x की जो value हो है वो 25 degree आएगी तो यहाँ पर जो value x की वो 25 degree आंसर होगी ठीक है यह है आपका पहला question solve करने का तरीका आपको पता चल गया कि एक line segment आपको एक 60 degree का होता है और इस इस तरीके से हम question को solve करते हैं अब देखिए मैं दूसरा question बता रहा हूँ दूसरा question यह कह रहा है कि पहले दिया हुआ है कि एक cylinder है हम क्या करते हैं कि एक cylinder बना लेते हैं और उसके बाद यहां पर दिया हुआ है कि उसके नीचे एक hemisphere बाउल दिया हुआ है और यह कहा रहा है कि जो total है खिलावना इस total की length 13 cm है और 13 cm यह कहा रहा है कि आयमेटरी दिया है इसका ब्यास दिया हुआ है 14 cm दिया हुआ है तो इसको पूछ रहा है इसका आयत tal कितना होगा इसका तो बडिया एससकी 7 cm होगी कि bit शाट सेंटी मिटर खरेंगे तो घंके कैसे सौथ करेंगा तो इसको मिलії हम कैसे सूल्व करेंगे हमारा हमी स्फियर का ऑफ हम हम क्या क्राइग करेंगे सं इज लेंगे में guys- Grade क्राइट कर देंगे sìंगे टोटल नहीं जाएगा इस इस इसकी इस इक स्वाफ है तो इस प्र었다 3 दो इस सथ साथ फ्लास से के एक नखें जानते हैं पाई・R2H होता है था होता है और पाई कितना हुँए पाई नखना चसका बांगा हैute शहां से यहां तक हैंड था हैईच हो जाएगा खुछ बाकि बचलते ही इसकी high Tin एक वान शीक्स पोर टूपाइंट सैंटीमिट्र क्यूब आएगा सैंय में लुक्ति लुकृत आएगा झा। इसमें तो आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए अब देखिए अगला question जो है हम आपको यह करा रहे हैं कि next question जो है आपका यह कह रहा है कि मान लीजिए कि कोई system of equation देता है मान लीजिए कोई हमको समीकरण दिया हुआ है वो समीकरण दिया हुआ है कैसा 3x square plus k minus 1 multiplied by x plus 9 is equal to 0 दियो अब देखिए इतना जो हमको equation दे दिया हमको क्या बता रहा है कि एक चीज़ बोला है एक्स बराबर जो 3 है इस समीकरण का हल है तो जानते हैं क्या होगा अब हम एक्स बराबर 3 यह इस पर put up करेंगे तो यह इस value को जो है प्लस के माइनस 1 यहाँ पर x है तो इसके जगए प्लस 9 is equal to 0 यहाँ पर तिम तरी का नत्री 27 हो जाएगा प्लस 3 क माइनस 3 टृफ्ल नाइन इस एकवल टू जीरो अब यहाँ पर देखिए इसको सुल करेंगे तो 27 तो यह इसे रहेगा प्लस 3 क यहाँ पर इसको सुल करेंगे तो 29 सो 900 जाएगा तो यहां पर 9 में से 3 जाएगा तो बच जाएगा प्लस 6 इसको सॉल्व करेंगे तो 3K प्लस 30 3 is equal to 0 आ जाएगा और 3K की वैलू जो यह प्लस 23 सीधर जाएगा तो माइनस 23 हो जाएगा और इसको यह जो सॉल्व करेंगे तो K इस इक्वल तो आपका आजाएगा minus 11 यानि कि इस जमीक्राण में आपका K की वैलियू कितनी है minus 11 यानि कि इस समीक्राण को आप वैल्यक्याँ करेंगे तो आपके लिए K की वैलियू जो है minus 11 के बराबर हो जाएगी ठेगए और कुछ को बसानीक है पूछ करूए जो थोक को चर यहां मैं वहिए पर यहां पर आपब यहां ऑप यहां पर आग यहां?. साइड है ना यह चारो साइड जो है ब्रित के लो असपर्स करते हैं यह ब्रित को जब असपर्स करते हैं और यहां पर यहां पर यहां पर दिया हुआ है और यहां पर दिया हुआ है आपको बताना है कि इसमें इसकी त्रिज्या कितनी होगी इस ब्रित के आर कितना होगा यदि दिखिए क्या क्या चीज़ दिया हुआ है कि BC बराबर 38 cm ये दिया हुआ है और CD बराबर 25 cm दिया हुआ है और BP बराबर आपका 27 cm दिया हुआ है ये तीन चीज़े आपको दी हुई है और ये भी दी हुई है कि एंगल D बराबर 90 डिग्री है और ये जो सरकील है साइड AB सब्सक्राइब करते हैं आपको बताना है यदि आपके पास आरे सगरवाल की किताब है तो वहां से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं अगला मैं आपको जो कोश्चन देने वाला हूँ वह कोश्चन है क्वाडरिक एक्वेशन का वह कौन सा कोश्चन है तो फोर रूट थ्री एक्स स्क्वाइर प्लस फाइव एक्ष माइनस टू रूट थ्री इस इकूल टू जीरो इसको यदि आप सॉल्व करेंगे तो जाहिर स और हमको यही दोनों मुल्क को फाइंड करना है और आपको बताना है कि एक्स की वह दोनों वैल्यू चाहोगी यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नया है तो क्रिपर चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि आपके अड्मिशन तक सारी प्रोसेस से लेकर के तैयारिया तक प पिछला जो मैंने टेस्ट कराया था वो टेस्ट आप लोग दीजिए बहुत सारे बच्चे नहीं दिये हैं उस टेस्ट को दीजिए थोरा कोशन भले ही कटिन है लेकिन अधिया अपने ध्यान से क्लास्टेंट की बुक को पढ़ा है तो आप निश्चीत सारे को लगाने में सक्षब होंगे और कोशन को सॉल्व करिए टेस्ट नमबर टू के और कमेंट बॉक्स ने आंसर जरूर बताइएगा और आज मैं दोनों कोशन दिया हूं इसको भी आप सॉल्व करने का पूरा-पूरा प्रयास करिएगा मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में